नमस्कार, News Today Network के इस खास कार्यक्रम uttarakhand samachar में आप सभी का स्वागत है। आप देख रहे हैं उत्तराखंड की मुख्य खबरें। चलिए शुरुआत करते हैं हेडलाइंस के साथ। नैनीताल हाईकोर्ट ने दी विधायक नेगी को राहत, डीएनए सैंपलिंग पर लगाई रोक। पेड़ों को बचाने के लिए कुंभ में टूटी सदियों पुरानी परंपरा, बताएंगे अब धर्मध्वज का स्वरूप कैसे बदल जाएगा। उत्तराखंड में अब घर बैठे कर सकेंगे ई चालान का भुगतान, ऑनलाइन जमा होगा शुल्क। कंबाइंड डिफेंस सर्विस परीक्षा के एडमिट कार्ड हुए जारी, 345 पदों पर भर्ती के लिए 7 फरवरी को होगी परीक्षा। पोस्ट आफिस R D अकाउंट में अब घर बैठे ही जमा कर सकेंगे पैसा, आगे खबर में बताएंगे क्या है नई स्कीम। अब खबरें विस्तार से। नैनीताल हाईकोर्ट ने विधायक महेश नेगी को राहत देते हुए डीएनए सैंपलिंग के लिए कोर्ट में पेशी के आदेश के खिलाफ दायर याचिका पर सुनवाई के बाद फिलहाल उस पर रोक लगा दी है। कोर्ट ने सरकार व विपक्षियों को जवाब दाखिल करने के निर्देश दिए हैं। अगली सुनवाई 13 जनवरी को की जाएगी। मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी सीजीएम कोर्ट देहरादून ने दुष्कर्म के आरोपी महेश नेगी को डीएनए के लिए ब्लड सैंपल देने के आदेश दिए थे। उन्हें देहरादून सीजीएम कोर्ट में उपस्थित होना था, लेकिन वह पेश नहीं हुए। उन्होंने कोर्ट में न पेश होने के कारण खुद का बीमार होना बताया, जिसके बाद अब 11 जनवरी को विधायक महेश नेगी पीड़िता और उसकी बेटी को बुलाया गया था। अगली महत्वपूर्ण खबर, कुंभ में बदली सदियों पुरानी परंपरा की। कुंभ शुरू होने से पहले तमाम अखाड़े नगर प्रवेश के बाद अपनी धर्म ध्वजा छावनियों में स्थापित करते आए हैं, जिसके लिए एक विशेष कद काठी के पेड़ के तने को जंगल से काट कर लाया जाता रहा है। लेकिन इस बार पेड़ों को बचाने के लिए सदियों पुरानी ये परंपरा बदलने जा रही है। इस बार धर्म ध्वजा के लिए पेड़ों को नहीं काटा जाएगा, बल्कि स्टील के बड़े पोल पर पूजा अर्चना कर धर्म ध्वजा ससम्मान स्थापित की जाएगी। अखाड़ों की छावनियों में स्थापित होने वाली धर्म ध्वजाओं को लगाने के लिए 108 फीट से एक सौ इक्यावन फीट तक की लकड़ी का प्रयोग किया जाता रहा है। अगली महत्वपूर्ण खबर ई चालान मामले को लेकर। उत्तराखंड के लाखों व्यापारियों और बेरोजगारों के लिए ये अच्छी खबर आई है। राज्य सरकार ने आगामी 1 अप्रैल से सभी तरह की लाइसेंस फीस और विभिन्न योजनाओं को शुल्क जमा करने के ऑनलाइन व्यवस्था शुरू करने के आदेश दिए हैं। इससे लोगों को बैंक में चालान जमा करने को होने वाली परेशानियों से निजात मिल जाएगी। वर्तमान में लोगों को सरकारी भुगतान के तहत चालान जमा करने के लिए स्टेट बैंक की मुख्य शाखा में जाना पड़ता था। आमतौर पर यहां लंबी लाइन लगी होने से उन्हें परेशानियों का सामना करना पड़ता है। वहीं वित्त विभाग की सचिव सौजन्या ने बताया कि अब घर बैठे ई चालान से पैसा जमा करने के लिए जमाकर्ताओं को आईएफएमएस पोर्टल पर पहले जरूरी विवरण भरना होगा। इसके बाद रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर मिली ओटीपी का प्रयोग करते हुए पासवर्ड जनरेट करना होगा। इसके बाद जमाकर्ता को ई चालान पंजीकरण फॉर्म के पेज और मोबाइल नंबर पर एसएमएस के माध्यम से यूजर आईडी की जानकारी मिलेगी।
दोस्तों, News Today Network आपको हमेशा अपडेट करता रहता है, इसीलिए आप वीडियो को देखने के साथ एक लाइक ज़रूर कर दें, जिससे हम आपको आपकी तरक्की से जुड़ी हर एक जानकारी आप तक पहुंचाते रहें। अगली महत्वपूर्ण खबर यूपीएससी परीक्षा से जुड़ी हुई। यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन ने कंबाइंड डिफेंस सर्विस परीक्षा 2021 के लिए एडमिट कार्ड जारी कर दिया है। परीक्षा के लिए आवेदन करने वाले candidates official website upsconline.nic.in e admit card के जरिए एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। देश के विभिन्न परीक्षा केंद्रों पर 7 फरवरी को परीक्षा आयोजित की जाएगी। वहीं आपको बता दें कि यूपीएससी सीडीएस की लिखित परीक्षा 300 अंकों की होती है, जिसमें इंग्लिश, जीके और प्रारंभिक गणित से 100 सवाल पूछे जाते हैं। हर सवाल एक अंक का होगा और एक गलत विकल्प चुनने पर दशमलव तीन तीन मार्क्स की निगेटिव मार्किंग की जाएगी। जो लोग ओटीए के लिए आवेदन करना चाहते हैं उन्हें सिर्फ इंग्लिश और जीके के पेपर में शामिल होना होगा। अगली महत्वपूर्ण खबर पोस्ट ऑफिस में खाता धारकों से जुड़ी हुई। अगर आपका रिकरिंग डिपॉजिट यानी R D अकाउंट पोस्ट ऑफिस में है तो आपको इसमें पैसा जमा करने के लिए पोस्ट ऑफिस जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक यानी IPPB ऐप के माध्यम से पोस्ट ऑफिस आरडी में ऑनलाइन पैसा जमा कर सकते हैं। अपनी मासिक किश्त को इस ऐप के माध्यम से ऑनलाइन अपने आरडी खाते में ट्रांसफ़र किया जा सकता है। इसके लिए IPPB ऐप का इंस्टॉल होना ज़रूरी है।
दोस्तों, हमारा यह वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आप इसको यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को लाइक करिए और हमारे पेज को फॉलो करें। नमस्कार।